आप सभी का स्टार आईक्यू में बहुत बहुत स्वागत है। आज है 17 फरवरी और 17 फरवरी 2021 के haryana current affair इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। स्टार आईक्यू पे अगर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कल आपसे सवाल पूछा था, उसका सही जवाब क्या होगा? हरियाणा सरकार ने वृद्धावस्था पेंशन में कितने रुपए बढ़ाने का फैसला किया है? तो हरियाणा सरकार ने वृद्धावस्था पेंशन में साढ़े आठ सौ रुपये, आठ सौ पचास रुपये बढ़ाने का फैसला किया है। बहुत ही आसान सा सवाल था और आपने इसका जवाब भी बहुत ही अच्छे से और ठीक ही दिया है। चलिए बढ़ते हैं आगे और आज का पहला क्वेश्चन क्या होगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हरियाणा समेत कितने राज्यों में अब सरकारी इस्तेमाल के लिए सिर्फ ई वाहनों की खरीद की जाएगी? देखो सर, ई वाहनों का मतलब क्या है, सरकारी इस्तेमाल का मतलब क्या है? देखो सरकारी इस्तेमाल का मतलब है, मान लेते हैं हरियाणा के अंदर डिपार्टमेंट है पुलिस, ठीक है। अब पुलिस डिपार्टमेंट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है और इसके अंदर बहुत सारी गाड़ियां भी होंगी, ठीक है। तो अगर अब नई कोई खरीद करता है पुलिस डिपार्टमेंट तो वो ई वाहन ही खरीदेगा, यानी कि इलेक्ट्रिक वाहन ही खरीदेगा जो बैटरी से चलने वाला हो। या मान लेते हैं कोई डिपार्टमेंट कोर्ट का डिपार्टमेंट है या कोई भी डिपार्टमेंट है हरियाणा गवर्नमेंट का, तो अगर वो नया साधन खरीदता है अब तो वो ई वाहन खरीदेगा, यानी कि इलेक्ट्रिक वाहन खरीदेगा। थोड़े दिन पहले भी अगर आपको याद हो तो मैंने बताया था कि 4 जनवरी को, 4 जनवरी 2021 को हरियाणा में पहली बार जो है इलेक्ट्रिक ई चार्जिंग स्टेशन की शुरुआत हुई है। किस जिले से हुई है? पंचकुला से हुई है, अगर आपको याद हो तो। हर 3 किलोमीटर पे जो है ई चार्जिंग स्टेशन लगाए जाएंगे। टोटल हरियाणा में 500 ई चार्जिंग स्टेशन लगाए जाएंगे। तो ये तो बात थी अब तक की, लेकिन आज ये नई बात है हमारे आगे कि अब कितने राज्यों में, हरियाणा तो है ही है, और कितने राज्य हैं, तो टोटल बेसिकली जो है 4 राज्य हैं हरियाणा समेत। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही रहेगा। अब 4 कौन कौन से हैं जी? एक तो केंद्र शासित राज्य है, या यूं कहिएगा भारत की राजधानी प्रकार से भी कह सकते हो आप लोग, दिल्ली। हालांकि भारत की राजधानी न्यू दिल्ली है, ना कि दिल्ली। दूसरा यूपी है, और तीसरा कौन सा है? तीसरा राजस्थान है, और चौथा तो हमारा हरियाणा राज्य है ही। तो इन चारों के अंदर जो है ना ई चार्जिंग स्टेशन होंगे ही होंगे। के साथ ही सरकारों को ये आदेश दिया गया है कि अगर आगे आप लोग नया साधन खरीदते हैं तो ई वाहन ही खरीदेंगे। सर ये आदेश दिया किसने है? तो ये आदेश दिया है एयर क्वालिटी इंडेक्स डिपार्टमेंट ने, ठीक है, या वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग जो है ना, उन्होंने ये आदेश दिया है, क्योंकि बेसिकली क्या है कि जो आपका वायु प्रदूषण है उसको रोकने के लिए इसी डिपार्टमेंट की जिम्मेवारी होती है। और इस आदेश में ये कहा गया कि सरकार और सरकारी विभागों में केवल ई वाहन की ही खरीद हो। पेट्रोल और डीजल के वाहनों के धुएं से दिल्ली एनसीआर की हवा का जो आपका पीएम है वो 2.5 से और 10 के बीच में होता है, जो कि बहुत ही खतरनाक है सांस लेने के मामले में अगर देखा जाए तो। पीएम 2.5 जो है हवा में तेजी से घुलने वाला एक छोटा पदार्थ है। इन कणों का व्यास या डायमीटर जो होता है 2.5 माइक्रोमीटर या इससे भी कम होता है।
इसलिए जो है हमारी मतलब यूं कहिएगा श्वास नली में भी ये कण जा सकते हैं और अगर ये श्वास नली में जाते हैं तो हमें बेसिकली जो है सांस लेने में तकलीफ या फेफड़ों से संबंधित रोग भी हो सकते हैं। और ये थोड़ी सी इसको पीएम जो है इसका मतलब होता है पार्टिकुलर पार्टिकुलेट मैटर होता है, ठीक है। और इनका साइज का कण जो है बेसिकली ढाई से टेन माइक्रोमीटर के आसपास ही होता है, जो हमारे गुर्दे में या यूँ कहिएगा लंग्स में नुकसान कर सकती है। इस वजह से ऐसा निर्णय लिया गया है। अब यहाँ पे देखो दिल्ली की बात करें तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, हरियाणा के मुख्यमंत्री की बात करते हो आप लोग तो श्रीमान मनोहर लाल खट्टर है ही। अच्छा, दिल्ली की तो कोई राजधानी नहीं है क्योंकि वो तो केंद्र शासित प्रदेश है। यूपी की राजधानी लखनऊ है, राजस्थान की राजधानी जयपुर है जिसको पिंक सिटी कहते हैं, हरियाणा पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है, ये भी याद रखिएगा, जिसको क्लीन सिटी के नाम से भी हम लोग या सिटी ब्यूटीफुल के नाम से भी हम लोग उसे पुकारा करते हैं। कुछ ऐसे चार्जिंग स्टेशन होंगे हरियाणा में हर तीन किलोमीटर पे, ठीक है। हरियाणा में किसके लिए अलग से स्पेशल विद्यालय खोलने का निर्णय लिया गया है? अलग से स्पेशल जो है स्कूल ओपन किए जाएंगे हरियाणा में, किसके लिए भाई? दिव्यांगों के लिए किए जाएंगे, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। सर ये घोषणा किसने की है? ये घोषणा की है शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने, और इन्होंने कहा है कि दिव्यांगों के लिए जो है दिव्यांग जो बच्चे हैं यानी कि जो चल नहीं पाते हैं, ठीक है, या मतलब किसी भी तरीके से फिजिकली हैंडीकैप्ड में आते हैं, उनकी दिव्यांगता के साथ साथ जो है एक तो क्या होगा कि उनको पढ़ाया जाएगा अलग से और उसी स्कूल में उनको रोजगार की सुविधा भी उपलब्ध करवाई जाएगी। मतलब क्या है कि एक तो आपको एजुकेशन हो जाए, अर्न वाइल you learn एक स्कीम होती है, उसी स्कीम के तहत जो है पढ़ाने के साथ साथ कुछ सिखाया जाए और के साथ साथ जो है बाद में उन्हें रोजगार भी उपलब्ध करवाया जाए, ऐसी कोशिश की जाएगी इन स्पेशल स्कूल्स के अंदर, और ये होगा हरियाणा के अंदर। तो सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। हाल ही में हरियाणा सरकार ने किन में सुविधाओं की कमी जानकारी प्राप्त करने के लिए वेब पोर्टल का लॉन्च किया है या वेब पोर्टल जो है जारी किया है? हरियाणा सरकार ने हरियाणा सरकार ने मान लेते हैं कि आ, कोई डिपार्टमेंट है और उस डिपार्टमेंट की अगर कोई कमी हो तो कैसे जांच करें भाई? मान लेते हैं कोई अधिकारी को भेज देते हैं, अधिकारी जाके जांच कराएगा, लेकिन अधिकारी भी अगर ढंग से जांच ना करे और टाइम पे जो है ये चीजें अपडेट ना हो तो दिक्कत है। इसीलिए क्या है, कोई सुविधा कहाँ पे कितनी मिल रही है और कितनी सुविधाओं में कमी है, इसलिए स्पेशली जो अवैध कॉलोनी है ना हरियाणा में, उनकी सारी जानकारी के लिए एक वेब पोर्टल जो है हरियाणा सरकार ने लॉन्च किया है। अवैध कॉलोनियों में बुनियादी सुविधाओं की कमी की जानकारी प्राप्त करने के लिए एक वेब पोर्टल है, क्या? HTTPS, इसका मतलब है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, और S का मतलब होता है सिक्योर, जनरली सिक्योरिटी के लिए यूज किया जाने वाला प्रोटोकॉल। और TCP Haryana dot G O V dot in और आगे क्या है UAC, ठीक है, अब सर ये पूरा क्या है? इस पूरे का ही नाम प्यारे बच्चों कंप्यूटर की भाषा में यूआरएल कहा जाता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। पहले वाला प्रोटोकॉल है, ये डोमेन नेम है और ये पाथ है आपका, ठीक है। और ये एक वेब पोर्टल है पूरा का पूरा, इसे लॉन्च किया है हरियाणा सरकार ने, किस लिए? अवैध कॉलोनियों में जो बुनियादी सुविधा की कमी है उनकी जानकारी को प्राप्त करने के लिए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत ने किस नगर निगम के आठ विकास कार्यों की आधारशिला रखी है? कौन से नगर निगम? नगर निगम है ये गुरुग्राम का, और गुरुग्राम नगर निगम में आठ विकास कार्यों की जो है आधारशिला रखी है अभी रिसेंटली केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह ने, ठीक है। और नगर निगम गुरुग्राम द्वारा आठ वार्डों में तकरीबन सत्रह करोड़ बहत्तर लाख रुपए की लागत आएगी इनमें। और इनमें रेलवे स्टेशन पर रेल मंत्रालय, रेलवे स्टेशन पे जो फुट ओवर ब्रिज है, एस्केलेटर है, इन सभी चीजों का जो है उद्घाटन किया गया है, ठीक है। के साथ ही जो है फाटक वगैरह बनाए जाएंगे, रेलवे लाइन से जोड़ने का सपना पूरा होगा मेवात को, ठीक है। और दिल्ली सोहना नूह फिरोजपुर झिरका होते हुए अलवर तक एक सौ चार किलोमीटर नई रेलवे लाइन जो है ये भी बिछाई जाएगी, इसको भी मंजूरी मिल गई है, ठीक है। तो इन सभी चीजों का अभी रिसेंटली उद्घाटन किया गया है। बात गुरुग्राम की हुई है तो मैप में आप गुरुग्राम को देखिएगा, ये है गुरुग्राम। गुरुग्राम की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, क्षेत्रफल बारह सौ अट्ठावन वर्ग किलोमीटर। विधानसभा क्षेत्रों में गुरुग्राम है, पटौदी है, सोहना है और बादशाहपुर का नाम आता है। उपनामों में साइबर सिटी है, सपनों की सिटी है, सौर ऊर्जा का हब है, गुरु द्रोणाचार्य का गांव है, कॉल सेंटर ऑफ कैपिटल है, भारत की मॉल सिटी है, इलेक्ट्रॉनिक सिटी है, अमीरों की नगरी है और मिलेनियम सिटी के नाम से भी पुकारते हैं। शीतला माता का मंदिर भी गुरुग्राम में है, भीमकुंड मंदिर भी है और एकलव्य मंदिर भी याद रखिएगा। उद्योगों में मारुति उद्योग है, चीनी मिट्टी बर्तन उद्योग है, ड्रग्स और फार्मा उद्योग भी प्रसिद्ध है यहाँ का। अगला क्वेश्चन है कि हरियाणा में अब किस वेबसाइट से डाउनलोड किए गए दस्तावेज बिना सरकारी अधिकारी के दस्तखत के भी पूरी तरीके से मान्य होंगे? बहुत इंपॉर्टेंट है। हरियाणा में किस वेबसाइट से डाउनलोड किए गए दस्तावेज, कौन सी वेबसाइट से अगर कोई डॉक्यूमेंट डाउनलोड कर लेते हैं तो कोई अगर सरकारी अधिकारी उस पर साइन ना भी करें तो वो पूरी तरीके से मान्य होंगे। और ऐसा होगा कौन सी वेबसाइट से? जमाबंदी डॉट कॉम वेबसाइट है एक, उससे, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का वो ठीक रहेगा। सर इसका मतलब क्या है? देखो, जमीन संबंधी जितने भी डॉक्यूमेंट है उनको दोबारा अब यूं कहिएगा अटेस्टेड नहीं करवाना पड़ेगा, इसीलिए जमाबंदी डॉट कॉम जो साइट है इसके लिए डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने जो है ये कहा है कि इस साइट से जो भी डॉक्यूमेंट डाउनलोड किया जाएगा वो बिना अटेस्टेड काम करेगा। और ये रजिस्ट्री है, जमीन की लेन देन है, वसीयत है, बैंक लोन है, प्रॉपर्टी आईडी है। इसके बनवाने के लिए यहाँ पे बहुत सारे जो कागज होते हैं उनको डाउनलोड किया जा सकता है। पहले उन्हें अटेस्टेड करवाना होता था लेकिन अब नहीं करवाना पड़ेगा। तो सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का। और आगे चले जाते हैं हम लोग। हरियाणा किस यूनिवर्सिटी में पर्यावरण संरक्षण के लिए इको ब्रिक्स बनाने की शुरुआत की गई है? हरियाणा में किस यूनिवर्सिटी के अंदर? तो ये यूनिवर्सिटी है जीजेयू यानी कि Guru Jambheshwar university of science and technology. और जीजेयू के Pandit Deendayal Upadhyay innovation and incubation centre के यंग इनोवेटर जतिन ने जो है ये एक अनोखी पहल शुरू की है। जतिन इको ब्रिक्स पे काम कर रहे हैं। इको ब्रिक्स यानी कि प्लास्टिक की ईंटें, ठीक है, और प्लास्टिक की ईंटें हैं जैसे कि टेबल है, चेयर है, इन यहाँ पे जो है बाउंड्री बनाना, या मान लेते हैं कि एग्जांपल से आपके टेबल बना ली है प्लास्टिक सी, प्लास्टिक से ही चेयर बना ली है और वो एक छोटा सा पार्क बना के और चारों तरफ प्लास्टिक की ही दीवार सी बना ली है, ठीक है। तो ये काम इको ब्रिक्स से होने वाला है। ये जनरली जो जैसे आपकी कोल्ड ड्रिंक वगैरह की बॉटल होती है इनसे भी बनाई जाती है ये, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सी दीवारें होंगी, यूं कहिएगा आप लोग। ये एक हमारे इको फ्रेंडली तो बहुत ज़्यादा होगी। कुछ कुछ इस प्रकार की दीवारें जो है ये बनाई जाएंगी, जिसमें आपको ये दिख रही है ये सारी बॉटलें ही लगाई गई है, कोल्ड ड्रिंक्स वाली बोतलें ही लगाई गई हैं। और जीजेयू की बात करें तो जीजेयू की स्थापना उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी और वीसी का नाम टंकेश्वर कुमार है। हाल ही में हरियाणा के किस जिले में रन फॉर राम मैराथन का आयोजन किया गया है? रन फॉर राम मैराथन का आयोजन किया गया है गुरुग्राम के अंदर, यानी कि सी ऑप्शन सही रहेगा इसका हमारा। अयोध्या में भगवान श्री राम मंदिर निर्माण के लिए निधि समर्पण अभियान को लेके जन जागरण के लिए रन फॉर राम मैराथन का आयोजन हुआ। और ये जो फाउंडेशन है, एक का नाम है रेवा फाउंडेशन और जय हिंद जन सेवा फाउंडेशन, इनके द्वारा इस मैराथन का आयोजन किया गया। हालांकि इस मैराथन में जो है भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ ने भी जो है वो इसकी शुरुआत की थी। या भगवान श्री राम के परम भक्त हनुमान जी का झंडा लहरा के जो है इसको रवाना किया था। सात किलोमीटर लंबी मैराथन थी जिसमें 600 से अधिक जो है राम भक्त जो है वो दौड़े थे। गुरुग्राम के बारे में आप लोगों ने अभी पढ़ा ही है, तो गुरुग्राम को तो हम लोग यहाँ पे दोबारा नहीं पढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में 10 साल पुराने डीजल और 15 साल पुराने पेट्रोल से संचालित वाहन जो है उन पे बैन लगाया जाएगा? तो हरियाणा के रोहतक जिले में ऐसा होने वाला है। 10 साल पुराने डीजल और 15 साल पुराने पेट्रोल से संचालित वाहनों पे जो है बैन लगा दिया जाएगा। और इसमें छोटे बड़े औसतन तकरीबन पिचहत्तर हजार कमर्शियल और नॉन कमर्शियल वाहनों के पहिए जो है थम जाएंगे। और कई बार मेंटेनेंस के अभाव में डीजल वाहनों के प्रदूषण लेवल दोगुना हो जाता है और पुलिस की टीम जो है चेकिंग करेगी और अगर ये देखेगी कि जो वाहन 10 साल पुराना डीजल का है, 15 साल पुराना पेट्रोल का है, तो उन पर फिर जुर्माना भी होगा। वैसे ऑफिशियली तो कह दिया गया है कि इनको बंद कर दिया जाए। और ये मोटर अधिनियम 1988 के तहत ऐसा किया गया है, ठीक है। ये नियम मोटर अधिनियम 1988 है, उसमें जो है ये आ, उसी पे संशोधन करके उसी के तहत ये बैन वाली बात अभी हमें कही गई है, तो ये याद रखिएगा आप लोग। अब जिक्र हमारा किसका हुआ है? रोहतक का हुआ है। तो रोहतक की स्थापना देखिएगा 1 नवंबर 1966 ही है। क्षेत्रफल 1745 वर्ग किलोमीटर है। हरियाणा की शुगर सिटी, हरियाणा की फिल्म सिटी और हरियाणा का एजुकेशन हब भी इसे कहा जाता है। प्रमुख मेलों की बात की जाए तो बाबा मस्तनाथ का मेला अस्थल भोर में, बाबा जमुनादास का मेला भलोट में। उद्योगों में अमूल डेयरी उत्पाद उद्योग है, एशियन पेंट उद्योग और चीनी उद्योग महम का है, यह भी बहुत प्रसिद्ध है। किस चैनल से मारकंडा नदी और सरस्वती नदी को आपस में जोड़ा जाएगा? तो ये कौन सा चैनल है भाई? तो इस चैनल का नाम है कैंथल सप्लाई चैनल, ठीक है। कैंथल सप्लाई चैनल से जो है मारकंडा नदी और सरस्वती नदी को आपस में जोड़ा जाएगा। हरियाणा सरकार ने सरस्वती नदी के पुनरुत्थान की परियोजना को मंजूरी दी है और इसीलिए आदि बद्री में सरस्वती बांध, सरस्वती बैराज और सरस्वती जलाशय का निर्माण किया जाएगा और कैंथल सप्लाई चैनल मारकंडा नदी और सरस्वती नदी को आपस में जोड़ेगा। और इस परियोजना का पूरा होने में तकरीबन जो है आठ सौ चौरानवे हेक्टेयर, आठ सौ चौरानवे हेक्टेयर मीटर बड़ा जो है एक बांध जो है वो बनाया जाएगा, जिसका पानी सरस्वती जलाशय में ही मोड़ा जाएगा बाद में। और केंद्रीय जल आयोग डैम की डिजाइनिंग पे काम भी कर रहा है और इस पे तकरीबन 800 करोड़ रुपए की लागत भी आएगी। ये बात आपको याद रखनी है इस वाले क्वेश्चन से। हाल ही में हरियाणा के कितने बॉक्सर का ओलंपिक कैंप में चयन हुआ है? तो हरियाणा के कुल 22 बॉक्सर का जो है ओलंपिक कैंप में चयन हुआ है। बी ऑप्शन सही है इसका हमारा, ठीक है। ये उनकी लिस्ट है, हमें तो खैर सारे तो इतना जरूरी नहीं है याद रखना, ठीक है, लेकिन बेसिकली 22 टोटल हुए हैं हरियाणा से, ये जरूर याद कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो इतनी बातें आप लोगों को याद रखनी है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से। और इसी के साथ में ये लेक्चर तो समाप्त होता है। और आपके लिए क्वेश्चन रहेगा कि हाल ही में हरियाणा के किस जिले में बयासीवें राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2020 का शुभारंभ किया गया? हिसार, पंचकुला, सोनीपत, रोहतक। बताइए विस्तार से। कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी।